हेलो एवरीवन, मेरा नाम Guardeer है और आज के इस लेक्चर में हम लर्न करेंगे कि Fractal क्या होता है। बेसिकली ये हमारी SMC की सीरीज़ का पार्ट टू है। हमने SMC की सीरीज़ स्टार्ट की हुई है जिसके अंदर हम बेसिक से एडवांस तक पूरी की पूरी SMC लर्न करवा रहे हैं, राइट। तो आज के इस लेक्चर में हम लर्न करेंगे कि Fractal क्या होता है और Fractal को हम किस तरीके से SMC के अंदर यूज़ कर सकते हैं। बेसिकली मैंने आपको पहले वीडियो में बताया था कि लोग आपको क्या सिखा रहे हैं, डब्ल्यू पैटर्न, राइट। इस तरीके से एक डब्ल्यू बना, ठीक है, और आपको बताया जाता है कि डब्ल्यू में आप नेक लाइन से बाय करो। मीन्स ये नेक लाइन जो ब्रेक हुई इस जगह पे, है ना, इस जगह पे आपकी नेक लाइन ब्रेक हुई, आप यहाँ से लॉन्ग की पोजीशन बनाओ, ठीक है, आप अपने छोटे से स्टॉप लॉस को यहाँ पे रखो और ये आपका टारगेट रखो। इस तरीके से आपको बताया जाता है, राइट। Because उन्हें ये पता है कि डब्ल्यू में ना ये जब ब्रेकआउट हो जाएगा, नेक लाइन ब्रेक होगी, तभी जाके डब्ल्यू कंफर्म होगा। मीन्स डब्ल्यू अभी तक उनका कंफर्म नहीं हुआ है, उनका डब्ल्यू कंफर्म होगा ये जब ब्रेक होगा तब, ठीक है। और जब ये ब्रेक होता है तब आपको ये लोग बोलते हैं कि आप रिटेस्ट पे बाय करो। रिटेस्ट होता है, आप बाइंग भी करते हो, ठीक है, आपकी एक्सपेक्टेशन होती है यहाँ तक की, बट आपका एक्सपेक्टेशन के खिलाफ वो जाता है और प्राइस यहाँ तक जाके गिर जाता है, राइट। तो ऐसा क्या हुआ कि ये डब्ल्यू फेल हो गया, ठीक है, या ऐसा क्या हुआ कि वो लोग आपको नेक लाइन में ही बता रहे हैं। बेसिकली जब आप माइंड से सोचोगे ना तो एक्चुअल में बाइंग नेक लाइन से नहीं आई है, एक्चुअल में बाइंग आई है इस बॉटम से, राइट। प्राइस नीचे आया, इसको टैप किया और फिर ऊपर गया, तो बाइंग कहाँ से आई, इस जगह से। तो वो लोग आपको ये लेवल नहीं बताते हैं कि यहाँ पर आप पी ओ आई ड्रॉ कर लो, यहाँ पे आप जोन मार्क कर लो, प्राइस यहाँ पे टैप करेगा और फिर ऊपर जाएगा, है ना। अगर आप ये जान जाओ तो आप यहाँ से बाय नहीं करोगे, आप बाय करोगे यहाँ से, आपका स्टॉप लॉस इतना छोटा होगा, ठीक है, और इस तरीके से आप एंट्री बनाओगे और आपका ये पूरा का पूरा मोमेंटम पकड़ोगे। मीन्स आप डब्ल्यू बनने का इंतजार नहीं करोगे, आप डब्ल्यू बनने का पूरा का पूरा मोमेंटम कैप्चर करोगे। बट ये लेवल हम कैसे फाइंड करें, ठीक है, ये लेवल हमें वो लोग बताते नहीं है because उनके पास खुद के पास आंसर नहीं है, उन्हें खुद आंसर नहीं पता, राइट। उन्हें ये पता रहता है कि ये जो डब्ल्यू है ये कंफर्म कहाँ होगा, ये जो डब्ल्यू है ये कंफर्म कहाँ होगा, नेकलाइन के बाद, है ना। ये लोग यहाँ खुद कंफ्यूज रहते हैं कि क्या ये डब्ल्यू बनाएगा या नहीं बनाएगा, इन्हें खुद को नहीं पता कि ये प्राइस ऊपर जाएगा या नहीं जाएगा, तो ये कैसे आपको बताएंगे कि आप यहाँ से बाय करो, है ना। इसीलिए हर कोई आपको ये बोलता है कि नेकलाइन ब्रेक हो तब आप ट्रेड लो, तभी आप सक्सेसफुल ट्रेडर बन सकते हो, आपको बढ़िया एंट्री मिलेगी। और आप ज़्यादातर टाइम यहाँ पे फेल हो जाते हो। बट आज जो मैं आपको Fractal लर्न करवा रहा हूँ उससे आप यहाँ से एंट्री पकड़ पाओगे, ठीक है। ये हमारी SMC का पूरा का पूरा एक सीरीज़ है। जब आप इस सीरीज़ को कंप्लीट कर दोगे तब आप यहाँ से बाय करोगे और यहाँ पर आप सेल करोगे, बट आपको ये पूरी की पूरी सीरीज़ देखनी पड़ेगी। आज हम Fractal के बारे में फिलहाल लर्न करेंगे कि Fractal क्या होता है और Fractal के तरीके से हम इसको किस तरीके से पकड़ सकते हैं, ठीक है।
अभी हमारे सामने एक Fractal की पीडीएफ है, राइट, और ये Fractal का एक इमेज है। ये वाला जो आप इमेज देख रहे हो ये Fractal का इमेज है, ठीक है। अब अगर आप ध्यान से देखोगे ना तो ये पूरा का पूरा ट्रायंगल शेप है, पूरा का पूरा एक बड़ा ट्रायंगल शेप है, राइट। और इस बड़े ट्रायंगल के अंदर, ये वाले बड़े ट्रायंगल के अंदर एक छोटा ट्रायंगल है, ये वाला देखो, है ना। और उसके बाद उससे भी छोटा ट्रायंगल है, राइट। और इसके अंदर एक और छोटा ट्रायंगल, इसके अंदर एक और छोटा ट्रायंगल, मीन्स बड़े वाले ट्रायंगल के अंदर एक ये ट्रायंगल, फिर उससे भी छोटा इसके अंदर ये ट्रायंगल, उसके अंदर ये ट्रायंगल और उसके अंदर ट्रायंगल, मीन्स ट्रायंगल के अंदर ट्रायंगल, ट्रायंगल के अंदर ट्रायंगल, ट्रायंगल के अंदर ट्रायंगल, इसे बोला जाता है Fractal. मीन्स ऑब्जेक्ट के अंदर एक और ऑब्जेक्ट, उसके अंदर एक और ऑब्जेक्ट, उसके अंदर एक और ऑब्जेक्ट और उसके अंदर एक और ऑब्जेक्ट, इसे एक Fractal बोला जाता है, राइट। ये ओवरऑल पूरा का पूरा एक Fractal है। अब आप बोल रहे होंगे नीलेश भाई मैं समझ गया कि ट्रायंगल्स के अंदर ट्रायंगल्स होते हैं, उसके अंदर और ट्रायंगल्स होते हैं, उसके अंदर और ट्रायंगल्स होते हैं, राइट, और सभी की साइज कम होती होती जाती है, राइट, उसे हम Fractal बोलते हैं। बट नीलेश भाई इसका मार्केट से क्या कनेक्शन, मार्केट में कहाँ Fractal आया, राइट। तो मैं आपको बताता हूँ कि मार्केट में कहाँ Fractal आया। अब ये जो चीज़ देख रहे हो, ठीक है, ये आप जो चीज़ देख रहे हो time frames, means four hour time frame, उसके अंदर थ्री आवर टाइम फ्रेम, उसके अंदर टू आवर टाइम फ्रेम, उसके अंदर वन आवर टाइम फ्रेम, उसके अंदर forty five, thirty minute, fifteen minute, five minute, two minute, one minute, right. Means triangle के अंदर ट्रायंगल, ट्रायंगल के अंदर ट्रायंगल्स, ट्रायंगल्स के अंदर ट्रायंगल्स, मीन्स टाइम फ्रेम के अंदर टाइम फ्रेम, टाइम फ्रेम के अंदर टाइम फ्रेम और टाइम फ्रेम के अंदर टाइम फ्रेम। जो फोर आवर के अंदर है उससे छोटा थ्री आवर के अंदर है, और उससे छोटा टू आवर के अंदर है, वन आवर के अंदर है, thirty minute, fifteen minute, five minute के अंदर है, और सारे के सारे टाइम फ्रेम सारी अलग अलग चीज़ें दिखा रहे हैं। मीन्स अगर वन आवर के टाइम फ्रेम पे एक पुल बैक है तो वन मिनट के टाइम फ्रेम पे एक डाउन ट्रेंड दिखा रहा है। और ये एक नेचर है जो इंसान को कंफ्यूज कर देता है और वो सारे के सारे ट्रेड गलत लेते जा रहा है, बिकॉज वो पजल के कुछ टुकड़ों को देख रहा है, पूरी की पूरी इमेज नहीं देख रहा। मीन्स ये जो टाइम फ्रेम है, राइट, मार्केट में ये जो टाइम फ्रेम है, आपने देखा होगा ना पजल इमेज, राइट, पजल के टुकड़े होते हैं छोटे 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 छोटे, ठीक है, और जब वो छोटे छोटे टुकड़ों को कनेक्ट करते हैं तो एक कंप्लीट इमेज बनती है। पता है आपको, एक छोटे छोटे टुकड़े होते हैं पजल के, जब वो सभी को आप कनेक्ट करते हो तो एक एक्चुअल इमेज बनती है, है ना। ये उसी तरीके से आप पजल का एक टुकड़ा देख रहे हो, आप पूरी की पूरी एक्चुअल इमेज नहीं देख रहे। और वही एक रीज़न है कि आप जो ट्रेड लेते हो, आप जो ट्रेंड समझ बैठते हो, वो सारे के सारे गलत होते हैं। तो आपको ये सारे टाइम फ्रेम को कंबाइन करके करना है, राइट। कैसे कंबाइन करना है, क्या करना है, किस जगह एंट्री लेना है, कैसे लेवल्स फाइंड करने हैं, सारे के सारे चीज़ें मैं आने वाले वीडियो में बताऊंगा। बट आज के इस लेक्चर में हम लर्न कर रहे हैं Fractal को डीपली कि Fractal होता क्या है, है ना। तो ये जो टाइम फ्रेम्स हैं, आप जस्ट एक माइंड यूज लगाओगे ना, अपना अपना माइंड यूज करोगे तो आपको समझ में आएगा कि आखिरकार ये ज़रूरत क्या पड़ी।
मीन्स जस्ट एक फाइव मिनट का टाइम फ्रेम ही इनफ था, राइट। तो हमें इतने सारे टाइम फ्रेम की ज़रूरत क्या पड़ी, है ना। अगर मान लो जस्ट फाइव मिनट का टाइम फ्रेम होता, ये सारे टाइम फ्रेम नहीं होते, जस्ट फाइव मिनट का एक टाइम फ्रेम होता और फाइव मिनट के टाइम फ्रेम में सभी लोग डब्ल्यू देख रहे होते, है ना। ये एक फाइव मिनट का टाइम फ्रेम है और सभी लोग उसके अंदर डब्ल्यू देख रहे होते हैं, ठीक है, और सभी के सभी लोग नेक लाइन पर ट्रेड लेते हैं, है ना। और अगर मान लो फेल हो गए होते तो लोगों का डब्ल्यू से भरोसा उठ जाता। समझ रहे हो मैं क्या कह रहा हूँ? अगर आप डब्ल्यू देख रहे हो, डब्ल्यू देखने के बाद एक नेक लाइन है, राइट। जितने भी चार या पाँच करोड़ ट्रेडर इंडिया में हैं, सारे के सारे फाइव मिनट का अगर टाइम फ्रेम देखते हैं, सारे के सारे बाइंग करते और वो ट्रैप हो जाते तो लोगों का डब्ल्यू पे से भरोसा उठ जाता, ठीक है। और वही एक रीज़न है कि टाइम फ्रेम बहुत सारे हैं। कुछ वन मिनट में इसे डाउन ट्रेंड देखते हैं, कुछ वन मिनट में इसे हेड एंड शोल्डर पैटर्न देखते हैं, कुछ वन मिनट में इसे सोचते हैं कि यहाँ पे एम बना है, देखो नीचे गिरेगा, बट ओवरऑल तो वन आवर में डब्ल्यू बनने जा रहा है, है ना। तो आपको इस सारे टाइम फ्रेम को एक साथ कंबाइन करके देखना होगा, ठीक है, तभी आप एक्चुअल इमेज देख पाओगे सारे के सारे पजल सॉल्व करने के बाद। अब मैं आपको बताता हूँ कि Fractal इसमें कहाँ इन्वॉल्व है। देखो प्राइस इस तरीके से कुछ अप ट्रेंड में है, है ना, और फिर ये इस तरीके से जाने के बाद डब्ल्यू बना, है ना। तो इस तरीके से यहाँ पे एक अप ट्रेंड में है, राइट। प्राइस, प्राइस ऊपर गया, डाउन गया, फिर एक पुल बैक और फिर एक माइनर पुल बैक लेने के बाद ऊपर। मीन्स ये एक छोटा सा पुल बैक था। आपको पता है वन आवर के टाइम फ्रेम पे एक छोटा सा पुल बैक है, राइट। आपको इजीली पता है कि ये वन आवर के टाइम फ्रेम पे छोटा सा पुल बैक है, ये ब्रेक करेगा तभी ट्रेंड चेंज होगा, राइट। तो आपको पता है कि ये जस्ट एक वन आवर के टाइम फ्रेम पे पुल बैक है, बट वन मिनट में जो लोग देख रहे हैं उनके लिए ये पूरी की पूरी चीज़ एक डाउन ट्रेंड है, राइट। वो इसको लोअर टाइम फ्रेम पर जब देखते हैं ना, वन आवर पे आप क्या देख रहे हो, यहाँ पे एक कैंडल बनी होगी, ठीक है, कुछ इस तरीके से देखो, एक कैंडल बनी, राइट, फिर एक दूसरी कैंडल बनी, राइट, और फिर एक तीसरी कैंडल बनी, है ना। आपने जस्ट तीन कैंडल देखी, बट जो लोग आप फाइव मिनट में देख रहे हैं या वन मिनट में देख रहे हैं, मान लो वन मिनट में देख रहे हैं, तो वन आवर की एक कैंडल, बट उन लोगों के लिए वन मिनट की टोटल सिक्सटी कैंडल, साठ कैंडल बनेगी, ठीक है। तो वहां पर जब वो वन मिनट के टाइम फ्रेम पे देख रहे हैं तो उनकी कैंडल्स बढ़ रही है, और कैंडल्स बढ़ रही है तो स्ट्रक्चर बढ़ रहे हैं, you know structure, ये जो सारी चीज़ है कैंडल्स कैंडल्स बन के जा रही है, up down up down momentum हो रहा है, उसको स्ट्रक्चर बोला जाता है, है ना। तो उनके लिए स्ट्रक्चर ज़्यादा बन रहे हैं, और जब स्ट्रक्चर ज़्यादा बनते हैं तो इमेज ज़्यादा क्रिएट होती है, है ना। और उसमें जो जितनी ज़्यादा इमेज क्रिएट होती है वो ज़्यादातर धोखा होता है, बिकॉज एक्चुअल इमेज किसी को नहीं पता। मीन्स आपने जस्ट थ्री कैंडल देखी, बट उन्होंने टोटल sixty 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 right one eighty candles total देखी, और वन एटी कैंडल्स में इतने सारे स्ट्रक्चर बन जाते हैं।
आपने जस्ट नॉर्मली थ्री कैंडल्स देखी वन आवर में और वो लोग वन मिनट के अंदर पूरा का पूरा वन एटी कैंडल्स देख रहे हैं और वो स्ट्रक्चर के अंदर फंस जाते हैं। उन्हें एक्चुअल में लगता है कि ये डाउन ट्रेंड है बट वन आवर में एक पुल बैक है और वो सारे के सारे सेल करते हुए जाते हैं और यहाँ से एक बाइंग आ जाती है, है ना। सारे के सारे यहाँ सेलिंग पे बैठे हुए और जब वो सेलिंग पे बैठे हुए रहते हैं तो हल्का सा जब एक पुल बैक आता है ना तो उन्हें समझ में नहीं आता कि क्या ये एक्चुअल में डब्ल्यू बनेगा, और वही एक कंफ्यूजन रहता है जिसके वजह से वो यहाँ से बाय नहीं कर पाते, क्योंकि उन्हें लोअर टाइम फ्रेम पे एक डाउन ट्रेंड दिख रहा है और वो डाउन ट्रेंड को फॉलो कर रहे हैं और वो डब्ल्यू को पकड़ नहीं पा रहे हैं, ठीक है। इसे बोलते हैं Fractal नेचर। मीन्स अगर मान लो आपको ये डब्ल्यू पकड़ना है, ठीक है, यहीं से पकड़ना है, यहाँ से नहीं, यहाँ से पकड़ना है, ठीक है, तो आप क्या कर सकते हो, ये जो पॉइंट है ना, ये वाला जो पॉइंट जहाँ पे मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे तीन कैंडल बनी है वन आवर की, तो आप यहाँ पे वन मिनट में शिफ्ट हो सकते हो। उसमें क्या होगा कि ये जो आ, आपका मोमेंटम है, ठीक है, इस तरीके से वन मिनट में अप ट्रेंड जा रहा होगा, राइट, है ना, और जब नीचे आएगा ना, ठीक है, तो नो डाउट आपके वन आवर के लिए ये जस्ट थ्री कैंडल है, है ना, और ये जस्ट एक पुल बैक है, बट डाउन ट्रेंड में जब आप जाओगे ना वन मिनट में, वन मिनट में जब आप जाओगे, सॉरी वन मिनट में जब आप जाओगे तो आपको ये पूरा का पूरा डाउन ट्रेंड देखने को मिलेगा। समझ रहे हो मैं क्या कह रहा हूँ? जब आप वन मिनट में जाओगे तो आप इसको एज अ डाउन ट्रेंड देखोगे, ठीक है, और जब डाउन ट्रेंड को चेंज होते हुए यहाँ पे देखोगे ना, चेंज ऑफ करेक्टर देखते हुए या चौक देखते हुए, ये एक एसएमसी का कंसेप्ट है, आप टेंशन मत लो, मैं यहाँ पे आपको बताऊंगा कि किस तरीके से ट्रेंड चेंज होता है, राइट। सारी की सारी चीज़ें मैं आपको आने वाले दिनों में सिखाने वाला हूँ और एकदम कंप्लीट ट्रेडर आपको बना के छोड़ूंगा। बट अभी हम फिलहाल Fractal समझ रहे हैं। प्राइस डाउन ट्रेंड में था, ठीक है, और फिर ऊपर गया, यहाँ पे ट्रेंड चेंज हुआ, आप यहाँ पे एक छोटे से पुल बैक पे ट्रेड ले सकते थे और पूरा का पूरा मोमेंटम पकड़ लेते। आपने क्या किया, आपने जस्ट देखा कि वन आवर के टाइम फ्रेम पे ये पुल बैक ले रहा है, बट आप लोअर टाइम फ्रेम पे शिफ्ट होकर डाउन ट्रेंड को देख रहे हो, है ना, और जब डाउन ट्रेंड चेंज होता है, ठीक है, यहाँ पे मान लो चेंज हो गया, इधर चौक हो गया, आपने एंट्री ली, ये पकड़ रहे हो। क्यों? क्योंकि अब आपको पता है कि लोअर टाइम फ्रेम पे ट्रेंड चेंज हो चुका है, तो मुझे अब बाइंग करनी चाहिए, ठीक है, नीचे से बाइंग करनी चाहिए क्योंकि ट्रेंड अब अप हो चुका है। और जब ट्रेंड अप होता है तो आपके सारे ट्रेड बाइंग के बनेंगे और ये आप पूरा का पूरा कैप्चर कर पाओगे। और आपने इसको कैप्चर कैसे किया? जस्ट टाइम फ्रेम चेंज करके, है ना। अब आपको ये पता लगाना है कि ये स्ट्रक्चर मैपिंग कैसे करें और ट्रेंड चेंज कैसे हुआ, वो मैं आपको आने वाले पार्ट्स में सिखाऊंगा, राइट। बट इसे बोला जाता है Fractal, है ना, इसे बोला जाता है Fractal. अगर मैं इसे और डीपली लेके जाऊं, ठीक है, तो आप यहाँ पे देखो, जैसे मैंने आपको बताया था यहाँ पे कि ये वन आवर की एक कैंडल, राइट।
ये वन आवर की सेकंड कैंडल और ये वन आवर की थर्ड कैंडल, है ना। टोटल मैंने आपको थ्री कैंडल्स दिखाई, राइट। सेम थ्री कैंडल यहाँ पे देखो, वन आवर की कैंडल, वन आवर की कैंडल एंड वन आवर की कैंडल। आप जस्ट इसको इस तरीके से दो, ये जस्ट एक पुल बैक है, पुल बैक लेने के लिए नीचे आया हुआ है, डाउन ट्रेंड नहीं है। वन आवर के टाइम फ्रेम पे जस्ट ये एक पुल बैक है, देखो यहाँ पे जस्ट एक पुल बैक लेने आया है, तीन ही कैंडल है। बट इस वन आवर के कैंडल के अंदर समझो, जस्ट इस वन आवर के कैंडल के अंदर एक पूरा का पूरा स्ट्रक्चर लोअर टाइम फ्रेम का बना हुआ है। आपको जस्ट ये एक सिंगल कैंडल दिख रही है, आपको जस्ट ये एक सिंगल कैंडल दिख रही है, बट वन मिनट वालों को यहाँ से पूरी इतनी सेलिंग भी दिख रही है और एक पुल बैक भी दिख रहा है और एक डाउन ट्रेंड भी दिख रहा है। और आप वन आवर में क्या देख रहे हो? Up down up down up down, पूरे वन आवर तक up down up down up down. But जो भी है लोअर टाइम फ्रेम वाले, राइट, जो भी स्काल्पर हैं या जो भी इंट्राडे ट्रेडर हैं, वो क्या देख रहे हैं? थोड़ी सेलिंग आई, फिर एक पुल बैक आया, फिर एक सेलिंग आई। लेकिन ये तीनों चीज़ें जस्ट एक कैंडल के अंदर हो रही है। देखो कैंडल का हाई और कैंडल का लो यहाँ तक है और इसी के अंदर ये तीनों चीज़ें हो रही है। ये क्यों हो रही है? क्योंकि कैंडल्स बहुत ज़्यादा है। मान लो सिक्सटी कैंडल है, ट्वेंटी कैंडल्स यहाँ पे, ट्वेंटी कैंडल्स यहाँ पे और ट्वेंटी कैंडल्स यहाँ पे। अब सिक्सटी कैंडल कहाँ से आई? वन आवर के अंदर वन मिनट की सिक्सटी कैंडल बन गई, राइट। तो ट्वेंटी यहाँ पे, ट्वेंटी यहाँ पे और ट्वेंटी यहाँ पे। वो लोग ये भी देख रहे हैं, वो लोग ये भी देख रहे हैं और ये भी देख रहे हैं, और इन सभी के अंदर वो कंफ्यूज हो रहे हैं, बट आप जस्ट इसको देख रहे हो, है ना। तो वन आवर वाले वन आवर में बैठे पड़े हैं और जो लोअर टाइम फ्रेम वाले हैं, राइट, वो लोअर टाइम फ्रेम पे सेलिंग भी देख रहे हैं, पुल बैक भी देख रहे हैं और यहाँ पे सेलिंग भी देख रहे हैं। अगर मान लो आप इस वन आवर को पकड़ना चाहते हो, आप यहाँ पे जैसे प्राइस डाउन हुआ, डाउन होने के बाद ऊपर गया और यहाँ पे एक पीओआई निकालो, राइट, या एक ऐसा जोन निकालो जहाँ से आप सेल कर सको, तो आप कुछ इस तरीके से पोजीशन बना सकते हो, एक छोटा सा स्टॉप लॉस डाल के, राइट, और यहाँ तक का आप टारगेट रख सकते हो, है ना। लोअर टाइम फ्रेम पे शिफ्ट होके पूरा का पूरा कैप्चर कर सकते हो। बट आपके माइंड में ये क्वेश्चन आएगा कि नीलेश भाई हम इसको कैसे फाइंड करें, मैं सारी की सारी चीज़ें लर्न करवाऊंगा, राइट। मैं जस्ट आपको ये Fractal समझा रहा हूँ कि Fractal के क्या क्या बेनिफिट है एसएमसी के अंदर, है ना। तो जस्ट आप इसको देखो, प्राइस डाउन आया, ऊपर गया, टैप किया और गिर गया, और आप ये टैप वाले जोन को लोअर टाइम फ्रेम पे फाइंड कर सकते थे और आप पकड़ सकते थे। लेकिन अगर आप वन आवर के टाइम फ्रेम पे रहते तो आप कुछ नहीं पकड़ पाते, जस्ट आप इसको इस तरीके से देख रहे होते और इसमें आपको कुछ भी नहीं मिलता। लेकिन वन मिनट के टाइम फ्रेम पे जब आप शिफ्ट हुए तो आप इसे पूरा का पूरा पकड़ पाते, है ना। और इसे बोलते हैं Fractal, इसे बोलते हैं एसएमसी का पावर, राइट। अब ये कैंडल का हमने लो तक यहाँ पे पूरा टारगेट पकड़ा, ठीक है। अब यहाँ पे देखो लो पे आया प्राइस, है ना, और फिर प्राइस लो पे आने के बाद ऊपर गया।
मीन्स यहाँ पे प्राइस आया, फिर ऊपर गया वन आवर के टाइम फ्रेम पे और एंड में जाके यहाँ पे क्लोजिंग हुआ। तो यहाँ पे लोअर टाइम फ्रेम पे देखो, यहाँ पे क्लोजिंग हुआ, ये वाली पहली कैंडल इस जगह पे क्लोजिंग हुई, फिर ऊपर गया लोअर टाइम फ्रेम पे, बट वन आवर के टाइम फ्रेम पे यहाँ तक हाई बनाया तो ये ऊपर गया, ठीक है, और फिर नीचे आया। ये वन आवर की कैंडल का लो यहाँ तक है, तो लोअर टाइम फ्रेम पे भी ऑब्वियसली बात है कैंडल्स यहाँ तक ही आएंगी वन वन मिनट की, है ना। तो आप यहाँ पे भी देखो प्राइस नीचे, ऊपर और फिर डाउन। अगर आप यहाँ पे पीओआई पकड़ते, ठीक है, और आप अपने स्टॉप लॉस को कुछ इस तरीके से डालते, जस्ट दो मिनट, इस तरीके से आप डालते, राइट, और यहाँ तक आप टारगेट रखते तो आप इसे पूरा का पूरा कैप्चर करते। बट आप वन आवर में क्या देखते जा रहे हो, जस्ट ये up down up down up down, है ना, इसके अलावा आप कुछ नहीं देख रहे हो, ठीक है। अब ये मान लो यहाँ पे आके क्लोजिंग दी, आपने यहाँ तक कैप्चर कर लिया, ठीक है, और बुक कर लिया, फिर प्राइस अगेन ऊपर गया और अगेन इस पीओआई पे टैप किया, मीन्स ये वाली कैंडल देखो यहाँ पे क्लोजिंग हुई, फिर कैंडल ऊपर तक गई, ऊपर जाने के बाद नीचे आई है, मीन्स वन आवर की कैंडल इस तरीके से ग्रीन हुई, ग्रीन होने के बाद नीचे जाके क्लोजिंग दे दी, है ना। तो लोअर टाइम फ्रेम, ये वन आवर जब इस तरीके से ऊपर गई ना, तो लोअर टाइम फ्रेम पे भी प्राइस ऊपर गया होगा, ठीक है, और आप ऊपर से सेल कर रहे होंगे और फिर एंड में जब यहाँ पे ये क्लोज होने आई, आप इसे पूरा कैप्चर कर गए बस इतने से छोटे से स्टॉप लॉस के साथ। अब आप बोल रहे होगे क्या नीलेश भाई सपना दिखा रहा हूँ, मैं डेली करता हूँ, ठीक है, जितने भी मेरे सब्सक्राइबर हैं आप जानते होंगे मैं डेली लाइव में ये करता हूँ, और आप ये पूरा का पूरा कैप्चर भी करते हो। मैंने भाई कई बार, ठीक है, कई बार छोड़ो डेली करवाता हूँ कैप्चर, डेली का डेली, ठीक है, बस आप इसे समझ नहीं पाते हो, मैं समझ गया हूँ। आपको जस्ट Fractal का यूज़ करना है, ठीक है। अब आप बोलोगे कि नीलेश भाई ये पीओआई कैसे ड्रॉ करें और हम ये कैसे पता लगाएं कि ये यहाँ से यहाँ तक जाएगा ही जाएगा, ठीक है, मैं भी ये यहीं से गिर जाए तो, या नीलेश भाई हम हमारे टारगेट को कैसे पता लगाएं, या नीलेश भाई हम ये कैसे पता लगाएं कि ये कैंडल यहीं पे जाके क्लोज होगी, मैं भी ये ग्रीन होके इस तरीके से दे दी तो हम तो लूट गए ना। मैं ये सारी की सारी चीज़ें आपको लर्न करवाऊंगा। उसके लिए हमें नीड है स्ट्रक्चर मैपिंग की, जो हम आने वाले पार्ट में लर्न करेंगे, राइट। I hope आपको ये समझ में आया हो कि स्ट्रक्चर मैपिंग सॉरी Fractal आखिरकार होता क्या है, है ना, और Fractal को आप किस तरीके से स्ट्रक्चर मैपिंग करके आप कंप्लीट लर्न कर सकते हो और कंप्लीट अपने ट्रेड को पकड़ सकते हो। आपको जस्ट Fractal लर्न करना है, राइट। Fractal को समझना है, मीन्स Fractal का मतलब क्या होता है, टाइम फ्रेम्स के अंदर टाइम फ्रेम्स, स्ट्रक्चर के अंदर स्ट्रक्चर, वन आवर के अंदर जस्ट एक कैंडल का स्ट्रक्चर है, बट उसके अंदर देखोगे तो वन मिनट के बहुत सारे स्ट्रक्चर है। वन आवर में जस्ट एक कैंडल है, वन आवर का एक स्ट्रक्चर है, राइट, बट वन मिनट के अंदर ये पूरा वन आवर में देखो कितना बड़ा स्ट्रक्चर बना। आपको बस इसे कैप्चर करना है, और आप कैप्चर कैसे करोगे ये मैं आपको स्ट्रक्चर मैपिंग वाले में आपको पहले स्ट्रक्चर मैपिंग करवाऊंगा और उसके बाद ये सारी चीज़ें मैं आपको फाइंड करना सिखाऊंगा, लिक्विडिटी वगैरह सारी चीज़ें मैं आपको लर्न करवाऊंगा, राइट। और मैं आपको और कुछ एग्जाम्पल दे देता हूँ जिससे आप और बढ़िया तरीके से समझ पाओ, ठीक है।
जब आप यहाँ पे देखोगे, ठीक है, जब आप यहाँ पे देखोगे ये पूरा का पूरा ट्रेंड क्या है, डाउन है। ध्यान से देखो, प्राइस यहाँ से यहाँ गया, लोअर लो, लोअर हाई, एक माइनर पुल बैक ऊपर और अगेन नया लोअर लो, इस लो से नया लो बनाया, lower low, lower high, minor pull back, ठीक है, इस तरीके से माइनर पुल बैक लिया और एक नया लोअर लो, मीन्स इस लो से नया लो बनाया इस जगह पे देखो, ठीक है। तो ट्रेंड क्या था, डाउन। अब आपको क्या सिखाया जाता है कि डाउन ट्रेंड कुछ इस तरीके से होता है, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, है ना। देखने में कितना बढ़िया लग रहा है, lower low, lower high, but वो लोग ये नहीं समझाते हैं कि यहाँ पर एक माइनर पुल बैक भी बन जाता है और जो हमें ट्रैप कर लेता है और फिर ये नया लोअर लो तक जाता है। आप यहाँ पे ट्रैप हो जाते हो, जो वो लोग बताते नहीं है, ना कोई टेक्स्ट बुक आपको बताती है, ना कोई वीडियो आपको बताता है, क्योंकि उन्हें खुद नहीं पता, बस वो ज्ञान दे रहे हैं, राइट। तो ये वाला जो जोन है ये एक माइनर पुल बैक है और ये क्यों बनता है, लिक्विडिटी ग्रैब करने के लिए, हम लोगों को ट्रैप करने के लिए, रिटेलर को ट्रैप करने के लिए। अगर आप यहाँ पे देखो, प्राइस यहाँ से नया लोअर लो बनाना चाहिए था, बट ये क्यों माइनर पुल बैक लिया, लिक्विडिटी लेने के लिए। यहाँ पे भी देखो, लोअर लो बनाने के बाद लोअर हाई बनाया, तो इससे नीचे क्यों नहीं गया, ये ऊपर क्यों गया, लिक्विडिटी लेने के लिए। लिक्विडिटी ले और उसके बाद मार्केट में गिरावट आए। ये लिक्विडिटी क्या होती है, कैसे पकड़ते हैं, सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। बट ये मार्केट ने फ्यूल लिया और फिर मार्केट गिरा। आप ये सारे ट्रैप में फंस जाते हो, राइट। अब आपको लग रहा होगा कि नीलेश भाई डेली टाइम फ्रेम में तो हमें दिख रहा है कि ये पुल बैक है, राइट, है ना। आप ध्यान से देखो, डेली टाइम फ्रेम पे आपको ये दिख रहा है कि एक पुल बैक है, है ना। डेली टाइम फ्रेम पे आपको ये दिख रहा है कि पुल बैक है, प्लस आपको ये भी दिख रहा है कि daily time daily time frame पे ये एक डाउन ट्रेंड है, है ना। आपको ये भी दिख रहा है कि डेली टाइम फ्रेम पे एक डाउन ट्रेंड है, आने वाली तो सेलिंग ही है, है ना। बट आपको ये नहीं पता कि कहाँ से सेलिंग आने वाली है, जिसके वजह से आप डेली टाइम फ्रेम पे भी पकड़ नहीं पा रहे हो, प्लस लोअर टाइम फ्रेम पे हम शिफ्ट होते हैं, ठीक है। यही बॉक्स को आप ध्यान से देखना, डेली टाइम फ्रेम पे जस्ट एक पुल बैक है ना, बट हम लोअर टाइम फ्रेम पे देखते हैं तो क्या होता है वो देख लेना, जस्ट टू मिनट। देखो ये वही जगह है, राइट, जो हमने ड्रॉ किया था, ठीक है। ये वो बॉक्स है, है ना। ये जस्ट एक डेली टाइम फ्रेम का पुल बैक है, ये पूरा का पूरा एक पुल बैक है। आप अगर इसे ध्यान से देखोगे ना तो ये आ, तकरीबन यहाँ से स्टार्ट हुआ है, सॉरी इस जगह से स्टार्ट हुआ, राइट, दस जनवरी से, ठीक है, दस जनवरी से ये स्टार्ट हुआ है, राइट। यहाँ से एक पुल बैक लेना, ठीक है। आप मैंने आपको बताया था कि एक माइनर पुल बैक है, है ना, डेली टाइम फ्रेम पे। तो ये पुल बैक वन फाइव मिनट में देखो, है ना, दस जनवरी से स्टार्ट हुआ है और चौबीस जनवरी तक इसने कंटिन्यू किया है, मीन्स टेन जनवरी से स्टार्ट हुआ है और ट्वेंटी फोर जनवरी तक इसने कंटिन्यू किया।
अब ये चौदह दिनों के अंदर total forty days forty days के अंदर आप इसको क्या देख रहे हो, आप इसको देख रहे हो अप ट्रेंड, ठीक है, एज अ अप ट्रेंड आप इसे देख रहे हो। Price up down up down up down up down up down, right. तो आपके सामने ये ट्रेंड क्या हो गया, अप, ठीक है। बट डेली टाइम फ्रेम पे वो क्या था, जस्ट एक पुल बैक, है ना। अब आपको लग रहा होगा कि इसके अंदर प्रॉफिट हो रहा होगा, बट आप ध्यान से देखो, मार्केट यहाँ पे ओपन हो रहा है, ठीक है, फिर एक गिरावट आ रही है, है ना, फिर एक गैप अप ओपनिंग दे रहा है, फिर एक हल्की सी गिरावट, फिर एक गैप अप ओपनिंग, फिर एक हल्की सी गिरावट। मीन्स आप अगर मार्क करोगे ना तो आ, तकरीबन ये पूरे डेज के अंदर जस्ट दो सौ से ढाई सौ पॉइंट का मोमेंटम दे रहा है, ठीक है। आप अगर यहाँ पे भी मार्क करोगे 200 पॉइंट के अंदर पूरे साढ़े छः घंटे निकल रहा है। आप अगर यहाँ पे भी मार्क करोगे, ठीक है, दो सौ छप्पन पॉइंट के अंदर दो दिन निकल गए। आप समझ रहे हो, मीन्स इंट्राडे में जस्ट आपको 200 से 250 पॉइंट मिल रहे हैं, और वो भी आप बॉटम से और लो से बाय करो तो, और प्रीमियम डीके उसके अंदर पूरा हो रहा है। मीन्स फोर्टी डेज के अंदर इंट्राडे में कोई प्रॉफिट नहीं कर पा रहा है, बट स्टिल ये क्या है, अप ट्रेंड, ठीक है। और आप मान लो कि टेन जनवरी से अगर ये कंटिन्यू अप जा रहा है, अब ध्यान से अगर देखोगे ना, हाँ सॉरी देखो, अब अगर इसे ध्यान से देखोगे तो फोर्टी डेज के अंदर इसने क्या किया, यहाँ से यहाँ तक बाइंग आई, ठीक है, और फोर्टी डेज के अंदर इसने total twelve hundred eighty nine points momentum दिया, ट्वेल्व हंड्रेड एटी नाइन पॉइंट्स, ठीक है, मीन्स तेरह सौ पॉइंट मान लो, वन थाउजेंड थ्री हंड्रेड पॉइंट मान लो, ठीक है। फोर्टीन डेज के अंदर वन थाउजेंड थ्री हंड्रेड पॉइंट का इसने मोमेंटम दिया। अब फोर्टीन डेज के अंदर टू एक्सपायरी आ जाती है, कितना प्रीमियम डीके हुआ होगा, किसी ने ये चौदह सौ पॉइंट कैप्चर नहीं किया, राइट। चौदह दिनों में इसे जस्ट चौदह सौ पॉइंट, इसने चौदह सौ पॉइंट भी मोमेंटम नहीं दिया, मीन्स एवरीडे इसने हंड्रेड पॉइंट का भी मोमेंटम नहीं दिया। बट इसने क्या किया, इसने रिटेलर्स के अंदर एक ट्रेंड की इमेज क्रिएट कर दी, और वो ट्रेंड की इमेज क्या थी, अप ट्रेंड, ठीक है। अब लोग क्या कर रहे हैं, अब अगर ध्यान से देखोगे तो ज़्यादातर जो भी प्रॉफिट हो रहा है गैप अप में हो रहा है, गैप अप में हो रहा है, और लोग बीटीएसटी लेके जा रहे हैं, ठीक है, गैप गैप अप के साइड, है ना। लोगों का माइंड अप ट्रेंड हो चुका है। मान लो देखो आपके ना, आपके मैं रियलिटी में बोलता हूँ, just two days market continue अगर अप जाता है ना, just two days, not one week, not one month, right, just two days continue market ऊपर जाता है ना, आपके माइंड में क्रिएट हो जाता है कि अब मुझे बाइंग करनी है। बट ये टोटल फोर्टी डेज ऊपर गया और फोर्टी डेज में प्रॉफिट भी नहीं हुआ है, जस्ट प्रीमियम डीके हुआ है, ठीक है। बट एक इमेज क्रिएट हो गई कि अब हमें नीचे से बाइंग करनी है, ट्रेंड अप हो चुका है। और जब आपकी ये इमेज क्रिएट हो जाती है, जब सारे रिटेलर इसके अंदर ट्रैप हो जाते हैं, सडनली आपको सेलिंग देखने को मिलती है।
ठीक है। और ये सेलिंग अगर आप देखोगे तो यहाँ से यहाँ तक की आई है ना, यहाँ से यहाँ तक की आई। अगर आप देखोगे सिक्स डेज के अंदर थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड पॉइंट का मोमेंटम है, सिक्स डेज के अंदर थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड पॉइंट का momentum, right, means per day, right, every day six hundred point का मोमेंटम एवरी डे, है ना। जस्ट आप ऑब्जर्व करो, राइट, ये चीज़ों को समझो। जस्ट सिक्स डेज के अंदर थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड पॉइंट का मोमेंटम, और यहाँ पे फोर्टी डेज में तेरह सौ पॉइंट भी नहीं मिले, चौदह दिनों के अंदर इसमें तेरह सौ पॉइंट भी नहीं मिले। बट इसमें क्या हुआ, रिटेलर ट्रैप हुआ, फ्यूल भरा गया मार्केट में, इन लोगों के ऑर्डर्स फिल होते गए, इन लोगों की लिक्विडिटी ली गई, और जब यहाँ पे लिक्विडिटी ले ली गई इनके ऑर्डर एग्जीक्यूट हुए, और ये देख लो। तो आपका यहाँ पे काम क्या था, रिटेलर का काम क्या था? रिटेलर का काम यहाँ पे फ्यूल भरना था बड़े प्लेयर का, या फिर एक चारा बनना था बड़े प्लेयर्स का, और बिग प्लेयर्स आपको यहाँ पे लूट लेते हैं और आप यहाँ पे प्रॉफिट भी नहीं कर पाते, राइट। बट एक एसएमसी प्लेयर क्या करता है, एसएमसी प्लेयर्स सारे टाइम फ्रेम्स को देखता है, प्लस वो स्ट्रक्चर मैपिंग करते जाता है, ठीक है। अगर आप ध्यान से समझोगे, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. जैसे ही हायर लो ब्रेक हुआ, एसएमसी प्लेयर समझ गया डाउन ट्रेंड है, ठीक है, एक पुल बैक और यहाँ से एक पीओआई निकाला, देखो एक यहाँ से पीओआई निकाला, ठीक है, पीओआई को प्राइस ने टैप किया और यहाँ से उसने एक एंट्री बना दी और ये पूरा का पूरा मोमेंटम कैप्चर। अगेन प्राइस ऊपर गया, पीओआई को उसने टैप किया, राइट, उसने एंट्री बनाई, ठीक है, एसएमसी प्लेयर ने, और ये पूरा का पूरा मोमेंटम कैप्चर, ठीक है। अगेन प्राइस हल्का सा ऊपर जाता है, एसएमटी को टैप करता है, गिरता है, ठीक है, और यहाँ पे जाके ट्रेंड चेंज हो जाता है, राइट। तो ये सारी की सारी चीज़ें है ना, रिटेलर इसके अंदर पूरे के पूरे ट्रैप हो गए, बट एसएमसी प्लेयर इस चीज़ों को स्ट्रक्चर मैपिंग के थ्रू पूरा का पूरा कैप्चर कर पाता, ठीक है। उसने यहाँ पे Fractal यूज़ किया, Fractal के साथ उसने स्ट्रक्चर मैपिंग की और इस तरीके से कर लिया। अब आपने सुना कि हायर लो हायर हाई, तो वो ऐसे ही हायर लो हायर हाई नहीं आया, ऐसे ही आप मतलब ये समझो कि हाईएस्ट पॉइंट हायर हाई होता है, लोअर पॉइंट हायर लो होता है अप ट्रेंड के अंदर, ऐसा नहीं है। एक्चुअल में हायर हाई क्या है वो आपको नहीं पता, मैं सीरियसली कह रहा हूँ आपको नहीं पता। वो स्ट्रक्चर मैपिंग के थ्रू आती है, बॉस, चौक, इंडूसमेंट, इन तीन चीज़ों का यूज़ करके स्ट्रक्चर मैपिंग होती है और वो सारे लेवल आपको मिलते हैं।
ठीक है। तो ये वाले सारे के सारे लेवल हम नेक्स्ट लेक्चर में लर्न करेंगे। तो आई होप आपको ये क्लियर हुआ हो कि Fractal कितना ज़रूरी है हमारे मार्केट के लिए। जस्ट मैंने डब्ल्यू आपको एग्जाम्पल दिया है, ठीक है, जस्ट डब्ल्यू मैंने आपको एक एग्जाम्पल दिया है। आप ये मत सोचो कि डब्ल्यू को ही पकड़ना है, राइट। मैं जस्ट एक वो एग्जाम्पल के थ्रू मैंने इसको लिया है। आपको कुछ भी पकड़ना है, है ना, मीन्स आपको अप ट्रेंड पकड़, सिंपल चीज़ माइंड में डाल लो, आपको अप ट्रेंड पकड़ना है या डाउन ट्रेंड पकड़ना है, आपको Fractal की ज़रूरत होगी, ठीक है, आपको स्ट्रक्चर मैपिंग की ज़रूरत होगी। और ये सारी की सारी चीज़ें हम लर्न करेंगे और ये सारी चीज़ें कंप्लीट करने के बाद हम हमारी एंट्री कहाँ पे बना सकते हैं, स्टॉप लॉस कहाँ पे रख सकते हैं, टारगेट कहाँ पे रख सकते हैं, ये पूरी की पूरी सीरीज़ मैं आपको ला रहा हूँ, ठीक है। तो आई होप आपको Fractal समझ में आया हो। मैंने पूरी कोशिश की कि आप Fractal को समझो और आप रियल नॉलेज को समझो। मैं भी आपके अंदर बहुत सारे क्वेश्चन है, है ना, मैं भी आपके माइंड में बहुत सारे क्वेश्चन रहे होंगे, राइट। बट मैं इसको पूरी कोशिश करूंगा कि ये सॉल्व हो। आपको बस पूरा सीरीज़ देखना, आप एक लेक्चर में नहीं समझोगे बट आप एक दिन ज़रूर समझोगे, ठीक है। आप सभी का शुक्रिया अभी तक देखने के लिए।